नमस्कार बच्चों, आज मैं आपको पाठ दो लाला पटेल की लाइब्रेरी पढ़ाने जा रही हूँ। पर उसके पहले मैं आपसे कुछ पहेलियाँ, रिडल्स पूछूँगी। आप उन्हें ध्यान से सुनिए और उसे सुलझाइए, सॉल्व कीजिए। ठीक है बच्चों, तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
फूल भी हूँ, फल भी हूँ और हूँ एक मिठाई। तो बताइए कौन हूँ मैं? सोचिए सोचिए। इसका उत्तर है गुलाब जामुन। गुलाब एक फूल, जामुन एक फल। इन दोनों को जोड़िए तो हुई ना एक मिठाई। जी हाँ, है ना इंटरेस्टिंग? तो चलिए अब एक और पहेली हो जाए। बच्चों, इस पहेली को ध्यान से सुनिए क्योंकि यह आपके पाठ से संबंधित है। ज्ञान का भंडार हूँ मैं, पुस्तकों का संसार हूँ मैं, मनोरंजन का खजाना कहते हैं मुझे। नाम बताओ कौन हूँ मैं? जी हाँ बच्चों, आपने सही बताया, पुस्तकालय अर्थात लाइब्रेरी। आपके पाठ्य पुस्तक का दूसरा पाठ जिसका शीर्षक है लाला पटेल की लाइब्रेरी। जी हाँ, आपने सही सुना है, लाइब्रेरी। ऐसा क्यों कहा गया है, हम आगे जानेंगे। बच्चों, आपको पता है हमारे भारत में सबसे बड़ी और पुरातन ओल्डेस्ट लाइब्रेरी कब और कहाँ बनी थी? मैं आपको बताती हूँ। हमारे भारत देश में सबसे बड़ी और पुरातन ओल्डेस्ट लाइब्रेरी है नेशनल लाइब्रेरी। यह बनी थी 1836, 1836 में कोलकाता में बनी थी। आज हम एक और लाइब्रेरी के बारे में जानेंगे आपके पाठ के द्वारा। यह लाइब्रेरी क्यों बनाई गई और इस लाइब्रेरी का नाम लाला पटेल की लाइब्रेरी कैसे पड़ा, जानेंगे।
बहुत साल पहले की बात है, भारत में अंग्रेज़ों का राज था। चारों तरफ़ आज़ादी के नारे गूंज रहे थे। गांवों का जीवन बदल रहा था। लाला पटेल का गाँव गुजरात में था। गाँव में बिजली आ गई थी, नई सड़कें बन रही थीं, किसान खेतों में नए बीज बो रहे थे, नई खाद डाल रहे थे। बच्चों, आपके पाठ के इस अनुच्छेद में, पैराग्राफ में क्या-क्या व्याकरण आया है देखिए। यहाँ विलोम शब्द आए हैं, ध्यान दीजिए। आज़ादी, इसका विलोम है गुलामी। दूसरा शब्द है नए, इसका विलोम है पुराने। आज़ादी, गुलामी, नए, पुराने। अब आगे देखिए, वाक्यांश के लिए एक शब्द या अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, जैसे किसान। बच्चों, किसान कौन है? हाँ, जो खेत में काम करता है। तो यहाँ आपसे पूछा जाए खेत में काम करने वाला, तो आप क्या कहेंगे? जी बिल्कुल सही, किसान। तो अनेक शब्दों के लिए एक शब्द में आपने सीखा है जो खेत में काम करता है, किसान। बच्चों, इस पाठ में बिफोर इंडिपेंडेंस, आज़ादी से पहले जब अंग्रेज भारत पर अपना राज चला रहे थे, ब्रिटिश रूल कर रहे थे, तब की बात बताई गई है। हर तरफ आज़ाद भारत के लिए नारे, स्लोगन्स सुनाई दे रहे थे। गाँव का जीवन बदल रहा था। वहाँ पर नई सड़कें, मतलब न्यू रोड्स, बिजली, पावर सब आ गए थे। गाँव के लोग खुश थे इन सब बदलाव, चेंजेस से। हमारे पाठ के नायक हीरो लाला पटेल का गाँव गुजरात में था और वे एक किसान, फार्मर थे। गाँव में किसान खेत जोतते हैं, बीज डालते हैं, फसल के लिए मेहनत कर रहे थे। बच्चों, चलिए अब हम आगे का पाठ पढ़ेंगे। लाला पटेल गाँव के बुजुर्ग थे, सब उनकी सलाह लेते। लाला पटेल अनपढ़ थे, वे सरकारी फरमान पढ़ नहीं पाते थे। सरकारी अफसर शहर से आते, गाँव के लोगों पर अंग्रेजी में रोब जमाते, अनपढ़ होने का ताना देते। बच्चों, इस अनुच्छेद में एक और अनेक शब्दों के लिए एक शब्द आया है, ध्यान दीजिए। वह है जो पढ़ा लिखा ना हो, अनपढ़।
लाला पटेल उस गाँव के बुजुर्ग थे। बुजुर्ग मतलब एल्डरली, जिनकी उम्र एज बहुत ज़्यादा होती है, उन्हें बुजुर्ग कहा जाता है। गाँव का कोई बड़ा काम हो तो वहाँ के लोग लाला जी से सलाह, एडवाइस लेते थे। लाला पटेल अनपढ़ थे, उन्हें पढ़ना लिखना नहीं आता था। जब गाँव में सरकारी फरमान आता था, मतलब कोई गवर्नमेंट ऑर्डर आता, तो लाला जी नहीं पढ़ पाते थे क्योंकि वे अनपढ़ थे। जब कभी अंग्रेजी सरकारी अफसर, ब्रिटिश गवर्नमेंट ऑफिसर्स गाँव से आते थे तो उस गाँव के लोगों के अनपढ़ होने का ताना देते थे, मतलब गाँव वालों का मजाक उड़ाते थे। They used to make fun of them. अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं। एक दिन लाला पटेल ने सोचा, सरकारी बाबू हमें गवार समझते हैं, खेती करना क्या आसान है, उसमें भी सूझबूझ चाहिए। किसान खेत तैयार करता है, धान उगाता है, पशुओं की देखभाल करता है। मेरे पास ज़मीन है, मैं खेती करूँगा, इस उम्र में मुझसे लिखना पढ़ना नहीं होगा। बच्चों, इस अनुच्छेद में एक विलोम शब्द आया है, वह है ज़मीन, और उसका विलोम होगा आसमान। ज़मीन, आसमान। लाला पटेल को उन अफसरों की बातें बुरी लगी। लाला जी ने सोचा कि गाँव के लोग अनपढ़ हुए तो क्या हुआ, वे सब किसान हैं और किसान का काम भी आसान नहीं होता है। बीज बोना, उसे जोतना, फिर काटना, इन सब के लिए कितनी सूझबूझ, मतलब कितनी बुद्धि, कितना क्लेवर होना चाहिए। बच्चों, अभी आपको पता चला हमारा नायक हीरो क्यों अनपढ़ थे। वे सारा दिन खेती, फार्मिंग का काम करते थे, इसलिए उनके पास पढ़ाई के लिए समय नहीं था। यह सोचकर लाला खेती करने लगे। एक दिन सरकारी फरमान आया, गाँव में लाइब्रेरी, पुस्तकालय बनेगा। लोग सोच में पड़ गए, लाला पटेल से सलाह लेनी होगी।
बच्चों, एक दिन उस गाँव में सरकारी फरमान मतलब गवर्नमेंट ऑर्डर आया। उस गाँव में सरकार ने पुस्तकालय, लाइब्रेरी बनाने की योजना, प्लान बनाया था। गाँव वाले सब परेशान हुए और लाला जी के पास सलाह, एडवाइस लेने गए। सभा बुलाई गई। लाला पटेल सभा में आए। चौपाल पर चर्चा शुरू हुई। मुखिया ने लोगों को लाइब्रेरी के बारे में बताया। लाइब्रेरी यानी ग्रंथालय, जिसमें किताबें रखी जाएँगी, अखबार रखे जाएँगे। बच्चों, इस अनुच्छेद में देखिए तो हाँ, एक विलोम शब्द आया है, वह है शुरू, और इसका विलोम होगा खत्म। शुरू, खत्म। बच्चों, आपने गाँव में चौपाल देखी होगी, नहीं? अच्छा, मैं आपको बताती हूँ। चौपाल वो जगह होती है जहाँ सारे लोग जमा, गैदर होते हैं और जो समस्या होती है उस पर बातचीत करते हैं। शहर में, सिटी में असेंबली हॉल्स होते हैं जहाँ पर लोग इकट्ठा होते हैं, मीटिंग्स होती हैं। जी हाँ, उसी तरह गाँव में एक बड़े से पेड़ के पास चबूतरा मतलब प्लेटफॉर्म बनाया जाता है और वहाँ बड़े लोग बैठकर फैसले करते हैं। तो अब गाँव में पुस्तकालय, लाइब्रेरी बने या नहीं, इस बात की चर्चा, डिस्कशन हुआ। गाँव के मुखिया मतलब यहाँ हम उस गाँव का मेन पर्सन या प्रेसिडेंट कह सकते हैं जो गाँव के फैसले करते हैं। उन्होंने गाँव वालों को लाइब्रेरी के बारे में बताया कि लाइब्रेरी में क्या-क्या रहेंगे। बच्चों, लाइब्रेरी में क्या-क्या होते हैं आपको पता है ना? जी हाँ, किताबें, बुक्स, अखबार, न्यूज़पेपर्स, यह सब रखे जाते हैं। और हाँ बच्चों, पुस्तकालय को ग्रंथालय भी कहते हैं। ध्यान दीजिए और याद रखिए, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं पाठ की ओर। लोग यहाँ आकर पढ़ सकते हैं। गाँव के लोग लाइब्रेरी बनवाना चाहते थे। लाला पटेल ने सभी लोगों की बात सुनी। वे साहब से बोले, बाबू साहब, गाँव वालों की यही इच्छा है, लाइब्रेरी के लिए मैं भी राजी हूँ। मुखिया ने यह भी बताया कि उस गाँव के लोग लाइब्रेरी जाकर पढ़ना लिखना सीख सकते हैं, अखबार और किताबें पढ़ सकते हैं, इससे वे लोग अनपढ़ नहीं रहेंगे। मुखिया की बातें सुनकर गाँव वाले और लाला पटेल गाँव में लाइब्रेरी बनवाने के लिए राजी हो गए। मतलब सबने अग्री किया कि गाँव में लाइब्रेरी खुलेगी।
तो बच्चों, यहाँ तक जितना पाठ हुआ है उसमें आप लोगों ने व्याकरण में सीखा है, उनको एक बार दोहराते हैं, रिपीट कर लेते हैं। आज आपने सीखा विलोम शब्द। विलोम शब्द में आए हैं आज़ादी, गुलामी, नए, पुराने, ज़मीन, आसमान। और हमने सीखा अनेक शब्दों के लिए एक शब्द या वाक्यांश के लिए एक शब्द। जो खेत में काम करता है किसान, जो पढ़ा लिखा ना हो अनपढ़। बच्चों, आज के लिए यहीं तक। शेष रिमेनिंग पार्ट अगली क्लास में पढ़ाऊंगी। आपको जो भी वर्कशीट्स पाठ से संबंधित दिए गए हैं उन्हें ध्यान से पढ़िए और अपनी अपनी कॉपी में लिख लीजिए। आपका दिन शुभ हो और आप सब स्वस्थ रहें। धन्यवाद।